आज अपन ने सीखा एक पॉइंट एक का सवाल थर्ड, जिसमें अपन ने सिंपली पहला है मान इसको इस तरह से निकाल लिया, ये एच सी एफ एल हो गया। सेकंड वाले का ये मान हो गया अपने पास एच सी एफ एक और एल सी एम निकाल लिया। इसी प्रकार थर्ड वाला अपन ने सॉल्व किया, जिसका एच सी एफ और एल सी एम अपन ने निकाल लिया। हेलो बच्चों, अपन पढ़ रहे हैं prashnavali 1.1, जिसमें सात सवाल है, जिसके पहला और दूसरा सवाल अपन ने पढ़ लिया। आज पढ़ेंगे अपन तीसरा सवाल। पहला सवाल अपन ने इस वाले वीडियो में सीखा था, और अगर ये आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। सेकंड सवाल को अपन ने इस वाले वीडियो में देखा था, कवर किया था, सीखा था उसमें, तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। आज सीखेंगे अपन थर्ड सवाल। थर्ड सवाल अपने पास अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा अपने को निम्नलिखित पूर्णांकों के एच सी एफ और एल सी एम याद करने हैं। अपन ने पहले भी एच सी एफ और एल सी एम सीखा था, इसमें भी H C F L C M सीखना है। पहले दो दो संख्याओं का सीखा था, अब इस वाले सवाल में अपने पास ध्यान से देखो कि तीन संख्याएं हैं यहाँ पे, यानी तीन संख्याओं का अपने को एच सी एफ और एल सी एम निकालना है। पहला सवाल होगा अपने पास इसका ये, जिसको अपन यहाँ पे सोल्व करेंगे, बारह पंद्रह इक्कीस का एच सी एफ निकालना है, फिर सत्रह तेईस और उनतीस का एच सी एफ निकालना है, फिर आठ नौ पच्चीस का निकालेंगे। शुरुआत करते हैं फर्स्ट से। अपने को जिस संख्या का एच सी एफ निकालना है उन संख्याओं का अपने को सीधा सा अपने को अभाज्य गुणनखंड करना है। फर्स्ट काम ये होता है। तो लिखेंगे अपन बारह पंद्रह इक्कीस और इनका क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो इस तरह से लिख लेंगे अपन बारह, बारह में दो का भाग दिया तो छः बार, छः में गया दो का भाग तीन बार, फिर तीन का भाग देंगे तो एक बार। फिर कर लेंगे पंद्रह का अभाज्य गुणनखंड, तो पंद्रह में जाएगा तीन का भाग पाँच बार, पाँच में पाँच का भाग देंगे तो एक बार। फिर इक्कीस में भाग जाएगा तीन का, तो ये हो गया सात बार, फिर सात में सात का भाग जाएगा एक बार। तो यहाँ पे अपने बारह का क्या कर लिया अपन ने, गुणनखंड कर लिया, और ये जो मान है दो इंटू दो इंटू तीन यहाँ लिख लेंगे सिंपल। तो दो इंटू दो इंटू तीन अभाज्य गुणनखंड कर लिया। फिर पंद्रह का अभाज्य गुणन कर लेना है सिंपल आपको, पाँच और तीन यहाँ लिख देंगे तीन इंटू पाँच सिंपल, तो तीन इंटू पाँच। फिर इक्कीस, तो इक्कीस का गुणनखंड कर लिया तो यहाँ पे आ जाएगा तीन इंटू सात, सिंपल है। फर्स्ट काम कंप्लीट हो गया। अब सेकंड काम है अपने यहाँ पे अपने को एच सी एफ और एल सी एम निकालना है। तो आपको ध्यान होगा कि अपन ने पीछे सीखा है कि एच सी एफ का मतलब होता है वह मान जो तीनों में उपस्थित हो, यहाँ पे जो कॉमन हो तीनों में। तो यहाँ ध्यान से देखो कि तीन तीनों ही संख्याओं में है, तो यहाँ पे एच सी एफ हो जाएगा सिंपली आपने यहाँ पे, क्योंकि तीन तीनों में है तो एच सी एफ हो गया तीन, यानी जोड़ा बना तीन का, तो तीन को एक बार लिख लेंगे यहाँ पे। अब एल सी एम होता है जिनका जोड़ा नहीं बना, तो यहाँ पे जो शेष मान रह गए वो सब एल सी एम में आएंगे, पाँच इंटू सात इंटू दो इंटू दो। और अब तीन है जिसका जोड़ा बना उसमें से एक मान लेना है एक बार, तो यहाँ तीन तीन है तो तीन को लिखेंगे एक बार यहाँ पे सिंपल। तो दो इंटू दो इंटू पाँच इंटू सात इंटू तीन, अब इनको सिंपल गुणा करेंगे, दो को दो से किया चार चार को पाँच से किया बीस बीस को सात से किया एक सौ चालीस, एक सौ चालीस को तीन से करेंगे तो अपने पास आ जाएगा चार सौ बीस। सिंपल ये हो जाएगा गुणा। अपन ने एस सी एफ़ निकाला तीन और एल सी एम आया चार सौ बीस। फर्स्ट कंप्लीट है। अब देखो सेकंड, अब यहाँ पे इस सवाल में देखो ध्यान से सत्रह, तेईस और उनतीस, इनका भी क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अब यहाँ एक नोट करने लायक बात है कि अपने इसका क्या है, यहाँ पे अभाज्य संख्याएं हैं और अपने को पता है कि केवल अभाज्य संख्याओं में एक का और स्वयं का भाग जाता है, किसी और संख्या का भाग जाता ही नहीं है। तो सिंपल सत्रह में अपन क्या करेंगे, स्वयं का भाग देंगे, एक बार गया, सत्रह का सत्रह में भाग दिया तो एक बार जाएगा। तो अब इसको लिखेंगे अपन यहाँ पे सिंपल सत्रह, लेकिन अब यहाँ पे अपने गुणनखंड करना है तो सिंपल सत्रह ही रहेगा, कोई मतलब ही नहीं है। तो अपन क्या कर लेते हैं, सिंपल इसके गुणा में एक भी लिखते हैं। तो इसका गुणनखंड हो गया सत्रह इंटू एक, क्योंकि एक को किसी भी गुणा करो फर्क नहीं पड़ेगा। अब तेईस में तेईस का भाग देंगे तो एक बार, तेईस में तेईस का भाग दिया तो एक बार गया, तो सिंपल वही तेईस आया अकेला। फिर इसमें भी भाग गुणनखंड नहीं हुआ तो सिंपल इसके भी लिखेंगे एक, तो इसको भी लिख लेंगे तेईस इंटू एक। उनतीस, उनतीस में भी सिर्फ उनतीस का ही भाग जाएगा, तो इसमें भी सिंपल उनतीस ही आएगा। तो इसका भी गुणनखंड नहीं हुआ तो सिंपल इसके भी गुणा में लिख देंगे एक, क्योंकि एक से गुणा करने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता मान में। तो सिंपल ये हो गया गुणनखंड। अब यहाँ निकालेंगे एस सी एफ और एल सी एम। वही बात है कि एस सी एफ का मतलब होता है कॉमन मान, जो ऐसा मान जो तीनों में हो। तो अब यहाँ ध्यान से देखो कि कॉमन कौन है, कॉमन एक है यहाँ पे, तो एस सी एफ हो गया एक। तो एक बार एक मान लिखेंगे यहाँ पे, तीनों को नहीं लिखना, एक को ही लिखना है सिर्फ एक बार। एक हो गया तो एस सी एफ हो गया एक। एल सी एम जो शेष रह गए वो अपने हो जाएंगे एल सी एम सत्रह इंटू तेईस इंटू उनतीस इंटू ये जो जोड़ा बना था उसका एक बार मान सिंपली एक, तो सत्रह इंटू तेईस इंटू उनतीस। अब एक लिखो इनमें मत लिखो, कोई बात नहीं, वो तो समान होता है। इसको सिंपली गुणा कर लेंगे तो ग्यारह हज़ार तीन सौ उनचालीस आंसर आ जाएगा अपने। गुणा करके देख लेना, वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए अपन शॉर्ट में कर रहे हैं। तो सेकंड अपना कंप्लीट है एच सी एफ और एल सी एम। अब थर्ड सवाल है आठ, नौ और पच्चीस का अपने को अभाज्य गुणनखंड करना है सिंपल। तो आठ में जाएगा किसका भाग, दो का, चार बार, फिर दो का भाग देंगे दो बार, फिर एक बार। तो सिंपल दो का भाग देंगे तो चार बार गया, फिर दो का भाग दिया तो दो बार गया, फिर दो का भाग दिया तो एक बार गया। तो अभाज्य गुणनखंड कर लिया। तो ये जो मान है इसको लिखेंगे दो इंटू दो इंटू दो, तो यहाँ लिख लेंगे दो इंटू दो इंटू दो। नौ का नौ में तीन का भाग दिया तीन बार, तीन में तीन का भाग देंगे तो एक बार जाएगा सिंपल। तो तीन का भाग देंगे यहाँ पे तीन में तो नौ में तो तीन बार, फिर एक, ये गुणनखंड हो गया। तो यहाँ लिख लेंगे तीन इंटू तीन, सही। तो तीन इंटू तीन हो गया इसका गुणनखंड। पच्चीस का पाँच बार, पाँच का भाग जाएगा पच्चीस में तो पाँच बार, फिर पाँच का भाग दिया तो एक बार, तो पाँच इंटू यहाँ पे गुणनखंड हो गया पच्चीस का।
सिंपली ये, और इसमें जो मान है आएगा पाँच इंटू पाँच। ठीक है बच्चों, इसका गुणनखंड कर लेना है। अब यहाँ सिंपली ऐसा मान देखो जो ऐसे पर एलसीएम निकालेंगे तो कॉमन हो। यहाँ ध्यान से देखो कि कोई मान कॉमन है क्या, लेकिन यहाँ मान तो कोई कॉमन है ही नहीं, ऐसी कोई संख्या है ही नहीं जो कि तीनों में हो, यहाँ कॉमन नहीं है। तो अभी क्या करेंगे, तो यहाँ ध्यान से देखो, नोट करने के बाद जब कॉमन कुछ ना हो तो अपने को यहाँ पे जब कुछ ना हो तो एक कॉमन होता है। क्या होता है, एक ही कॉमन होता है। कैसे, क्योंकि अपन एक को किसी भी संख्या से गुणा करेंगे तो यहाँ पे कोई मान में फ़र्क नहीं पड़ता है। तो सिंपली अपन लिखेंगे इंटू एक इंटू एक इंटू एक। अब यहाँ ध्यान से देखो कि एक तीनों में है तो सिंपली यहाँ पे अपने जोड़ा बन गया, तो यानी एच सी एफ हो जाएगा फर्स्ट, यानी एक हो गया एच सी एफ यहाँ पे, तो एफ सी एफ हो गया यहाँ पे फर्स्ट। एल सी एम जो शेष रह गए वो सभी किस में आ जाएंगे, एल सी एम में आ जाएंगे। दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन इंटू तीन पाँच इंटू पाँच, और ये एक यहाँ पे आ जाएगा। सिंपली दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन इंटू तीन इंटू पाँच इंटू पाँच। अब एक को तो लिखो या मत लिखो, कोई मतलब नहीं, एक ही बात है। अब देखो ध्यान से गुणा कर लेंगे इनको, दो को पाँच से किया तो दस, फिर दो को पाँच से किया तो दस, दो को तीन से किया तो छः, छः को दस से किया तो साठ, साठ को दस से किया तो छः सौ, छः सौ को ये शेष रह गया एक तीन, तो इसको गुणा किया तो ये हो गया अट्ठारह सौ अपना। तो इनका गुणनफल सिंपल अपने एलसीएम आ गया अट्ठारह सौ। तो ये तीसरा भी अपने एच सी एफ एक और अट्ठारह सौ कंप्लीट है। आज अपन ने सीखा एक पॉइंट एक का सवाल थर्ड, जिसमें अपन ने सिंपली पहला है मान इसको इस तरह से निकाल लिया, ये एच सी एफ एल सी एम हो गया, सेकंड वाले का ये मान हो गया अपने पास एच सी एफ एक और एल सी एम निकाल लिया। इसी प्रकार थर्ड वाला अपन ने सॉल्व किया जिसका एच सी एफ और एल सी एम अपन ने निकाल लिया। Thanks for watching.